हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? आप सभी को मैं स्वागत करता हूं, नमस्ते करता हूं, गुड मॉर्निंग करता हूं। और इसी गुड मॉर्निंग के साथ मैं आपके लिए लाया हूं CSIR NET JRF का जो सिलेबस है उसमें जो यूनिट सेवन सी है, that is respiratory system, उसी का टॉपिक है Oxygen-Haemoglobin dissociation curve. तो इस पर आज हम लोग क्या करेंगे, कंसेप्ट सीखेंगे और कंसेप्ट के साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी बनाएंगे और देखेंगे आप कैसे कंसेप्ट को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में अप्लाई करते हो। आई बात समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देखेंगे Oxygen-Haemoglobin, Haemoglobin dissociation curve देखेंगे, उसके बाद उस पर रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे, फिर हम लोग उस फैक्टर्स को देखेंगे जो factors Oxygen-Haemoglobin dissociation curve को अफेक्ट करता है और उस फैक्टर से रिलेटेड कुछ सवाल देखेंगे जो पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में, ठीक है। और लास्ट में देखेंगे क्लोराइड या हैमबर्गर इफेक्ट पढ़ेंगे और उससे संबंधित क्वेश्चंस देखेंगे जो पेपर में आया हुआ है। इसी के साथ आपको समझ में आ गया हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं, मेरे साथ कॉपी कलम लेकर बैठ जाएंगे, ठीक है। देखिए यह है Oxygen-Haemoglobin dissociation curve. इस कर्व को समझने से पहले कुछ बातें समझिए। पहले क्वाटरनरी स्ट्रक्चर पता है हीमोग्लोबिन का, सबको पता है क्या होता है। Alpha one, alpha two, beta one, beta two, ये चार सब यूनिट है, ठीक है। चारों सब यूनिट में आपका एक एक हीम ग्रुप है, टोटल चार हीम ग्रुप है। इसी वजह से हीमोग्लोबिन चार ऑक्सीजन को बाइंड करता है, ठीक। कहता क्या है कि हीमोग्लोबिन का क्वाटरनरी स्ट्रक्चर इस बात को निर्णय करता है कि ऑक्सीजन की एफिनिटी हीमोग्लोबिन के लिए होती है due to its tertiary sorry quaternary structure. इस बात को समझ गए होंगे। अब देखिए क्या कहा जाता है कि जब हीमोग्लोबिन के पास ऑक्सीजन नहीं है तो वह डीऑक्सीग्लोबिन स्टेट में है। डीऑक्सीग्लोबिन स्टेट यानी टेंस स्टेट में है, वह टॉट स्टेट में है, ठीक है, जो कि बीटा ग्लोबिन जो ग्लोबिन यूनिट में पाया जाता है। अब कहता है क्या है, जैसे ही फर्स्ट ऑक्सीजन बाउंड हुआ ये क्या करेगा, ग्लोबिन यूनिट में कुछ चेंजेस लाएगा और चेंजेस लाके क्या करता है, टी स्टेट को आर स्टेट में कन्वर्ट कर देता है। अब और ऑक्सीजन डालोगे और टी स्टेट आर स्टेट में कन्वर्ट होगा। एक समय आएगा जब ऑक्सीजन फुल्ली हीमोग्लोबिन से जाके बाइंड कर जाता है, ठीक है।
अब Oxygen-Haemoglobin dissociation curve जब खींचा गया इस स्ट्रक्चर के आधार पर तो इसका सिग्मोइडल कर्व मिला, यानी एस शेप्ड कर्व मिलता है, इसको सिग्मोइडल कर्व करते हैं। ये दिखाता है affinity of oxygen towards haemoglobin. इसमें, ठीक है, इसमें कोऑपरेटिविटी बिहेवियर दिखाता है। कोऑपरेटिविटी बिहेवियर का मतलब ये होता है कि एक ऑक्सीजन जब बाइंड किया हीमोग्लोबिन से तो उसकी तो क्या हुआ, टी से आर स्टेट में कन्वर्ट हो गया। अब फर्स्ट ऑक्सीजन जो हीमोग्लोबिन से बाइंड किया, ये क्या करेगा, सेकेंड ऑक्सीजन जो हीमोग्लोबिन से बाइंड होगा उसके बाद में उसकी एफिनिटी बढ़ा देगा, ठीक है। अब जैसे सेकेंड ऑक्सीजन बाइंड कर गया, वह थर्ड ऑक्सीजन का एफिनिटी हीमोग्लोबिन के लिए और ज्यादा बढ़ा देगा। आई बात समझ में? और थर्ड जैसे ही बाइंड होगा, ऑक्सीजन जैसे ही बाइंड होगा हीमोग्लोबिन से, क्या होगा, फोर्थ ऑक्सीजन का बाइंडिंग हीमोग्लोबिन से मेनी फोल्ड टाइम्स बढ़ जाता है। यही दिखाता है कोऑपरेटिविटी बिहेवियर, यानी एक के बाइंड करने से दूसरे का बाइंडिंग और ज्यादा आसान हो जाता है। आई बात समझ में? ठीक है, इस कर्व को समझिए। जब ये कर्व धीरे धीरे ऊपर जाएगा, शुरू में क्या कर रहा है ये कर्व, कि ये कॉन्ट्रैक्टिंग स्केलेटल मसल्स, मसल्स में ऑक्सीजन नहीं है, डी ऑक्सीजन ब्लड है, तो यहाँ ऑक्सीजन की एफिनिटी कम होगी। जैसे जैसे ऊपर बढ़ा, अब ये थोड़ा सा और एफिनिटी बढ़ाया, ऑक्सीजन और गेन किया हीमोग्लोबिन। अब जैसे जैसे और ऊपर गया, कर्व यहाँ फ्लैट हो गया, मतलब यहाँ पर 90 से 95% हीमोग्लोबिन सैचुरेट कर चुका है ऑक्सीजन। सैचुरेट का मतलब होता है हीमोग्लोबिन में जितनी साइट थी वो ऑक्सीजन से भर चुकी है। 90 से 95% कहाँ, आर्टेरियल ब्लड में। आर्टरीज होता है जो हार्ट से ऑक्सीजनेटेड ब्लड को निकाल करके टिश्यूज में डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। ठीक, आशा करता हूँ समझ पा रहे हैं बातों को। चलिए आगे बढ़ते हैं और इस पर संबंधित जो क्वेश्चन आया है प्रीवियस ईयर पेपर में उसको सोल्व करते हैं। आई बात समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कहता क्या है कि Oxygen-Haemoglobin dissociation curve आपका दिखाता है कि पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन जो ब्लड में है और नंबर ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो बाइंड करेगा, ये बाइंडिंग आपका एस शेप कर्व को दिखाता है। यानी जब प्रीवियस स्लाइड में चलते हैं तो यहाँ क्या है, एक्स एक्सिस पर पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन हमने प्लॉट किया, वाई एक्सिस पर क्या प्लॉट किया, परसेंटेज सैचुरेशन ऑफ हीमोग्लोबिन। यानी जैसे जैसे ऑक्सीजन का प्रेशर बढ़ता जा रहा है, हीमोग्लोबिन कितना ऑक्सीजन से बाइंड हो रहा है, यही दिखाता है ये कर्व। यहाँ तक आप समझ गए। अब चलिए क्वेश्चंस को बनाते हैं। पहला, अब ये चार स्टेटमेंट दिया गया है एस शेप्ड कर्व को समझाने के लिए। पहला स्टेटमेंट कहता क्या है, कि quaternary structure of haemoglobin determine करता है ऑक्सीजन की एफिनिटी। उसके लिए अभी बताया था ये स्टेटमेंट सही है। नीचे का पूछा है इनकरेक्ट स्टेटमेंट, ए सही है मतलब ए नहीं हो सकता है, ए यहाँ से काट दो। आगे बढ़ो, अब कहता है कि डीऑक्सी Haemoglobin में जो ग्लोबिन यूनिट्स होता है ये टाइटली बाउंड होता है टी स्टेट से। अभी बताया था कि डीऑक्सी Haemoglobin आपके टी स्टेट में उसका ग्लोबिन यूनिट काफी ज़्यादा टाइटली बाइंड होता है, तो बी भी सही है, तो ये हमको सही नहीं करना, ये स्टेटमेंट गलत कर देंगे। तो यहाँ भी गलत है और यहाँ भी गलत हो गया। अब देखो सी को कहता क्या है कि ग्लोबिन सब यूनिट्स, जो हमारे पास चार सब यूनिट है, जब ये ग्लोबिन सब यूनिट में जब जैसी ऑक्सीजन बाइंड होगा इस सब यूनिट्स के अंदर अंदर ही क्या होगा, कनेक्ट, ये इनकी कनेक्टिविटी इंटरेक्शंस ऑल्टर हो जाता है। ये बात सही है। डीऑक्सी Haemoglobin में क्या ऑल्टर होता है, टी से आर में कन्वर्ट हो जाता है, ये बात भी सही है। ये यहाँ से भी स्टेटमेंट गलत हो गया। अब देखा आपने, आपने ऑप्शंस को लॉजिकली गलत करके आपने क्या किया, ऑप्शन से एलिमिनेट कर दिया। लास्ट में क्या पता फोर्थ ऑप्शन ये सही ऑप्शन है, जो यही गलत हो गया आपका, ठीक है, यही पूछा भी था, ठीक, आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। अब ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की एफिनिटी क्या हुआ टी स्टेट में आपका affinity to oxygen in T configuration of haemoglobin ये धीरे धीरे इंक्रीज कर रहा है, ये तो आपका गलत है, इंक्रीज कर ही नहीं सकता, घटेगा, आप सबको पता है। नीचे और देखें ये भी गलत स्टेटमेंट हो जाएगा, यानी डी और ई स्टेटमेंट गलत है, यही गलत पता करना था। आशा करता हूँ आई बात समझ में आपको। चलिए आगे बढ़ता हूँ, अब देखता हूँ, अब पढ़ेंगे इफेक्ट, कौन सा, कौन कौन सा फैक्टर्स है जो ऑक्सीजन और Haemoglobin के dissociation curve को अफेक्ट करता है, ठीक है। अफेक्ट मतलब कभी ऑक्सीजन का एफिनिटी Haemoglobin के लिए बढ़ा देगा, कभी उसके एफिनिटी Haemoglobin के लिए घटा देगा। इसी बात को देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे partial pressure of carbon dioxide. जब कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर ब्लड में बढ़ जाता है तो क्या होगा, पीएच कम हो जाएगा, यानी एसिडिटी बढ़ेगी। जैसी एसिडिटी बढ़ेगा ऑक्सीजन का Haemoglobin के साथ एफिनिटी कम हो जाता है। इस बात को चलो देखते हैं कर्व्स, देखिए ग्राफ से देखते हैं। परसेंट Haemoglobin सैचुरेशन ऑक्सीजन दे दिया, ठीक है। अब देखिए, आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे आपने CO2 का कंसंट्रेशन ब्लड में बढ़ाया, यानी पार्शियल प्रेशर जैसे जैसे CO2 का ब्लड में बढ़ रहा है, वैसे वैसे क्या हो रहा है देखते हैं, curve to the right shift हो रहा है, टू the right shift हो रहा है। टू the right shift होने का मतलब है कि ऑक्सीजन का एफिनिटी Haemoglobin के लिए कम हो गया। कैसे समझोगे? जब ऑक्सीजन का एफिनिटी Haemoglobin के लिए कम होगा तो क्या होगा, ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी Haemoglobin से बाइंड कराने के लिए। इसे देखो, यहाँ तीस था और यहाँ लाओगे तो पचास, अब अब हाँ ठीक है, तीस, यहाँ पचास, यहाँ और लाओ सत्तर, यानी जैसे जैसे curve to the right shift कर रहा है, क्या हो रहा है, ऑक्सीजन की एफिनिटी Haemoglobin के लिए कम होते जा रही है। यही CO2 का बढ़ने से इफेक्ट होता है। और यहाँ चीज और देखिए, पी फिफ्टी वैल्यू समझते हैं। पी फिफ्टी वैल्यू कहता क्या है, ये देख रहे हैं फिफ्टी परसेंट, पी फिफ्टी की वैल्यू है कि ये ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का वह पार्शियल प्रेशर जिस पर आपका हीमोग्लोबिन क्या होगा, ये फिफ्टी परसेंट मार्क को पहुंच जाएगा। यानी फिफ्टी परसेंट हीमोग्लोबिन आपके ऑक्सीजन के जिस पार्शियल प्रेशर पर जाकर के फिफ्टी परसेंट हीमोग्लोबिन सैचुरेट होता है, ऑक्सीजन से बाइंड कर जाता है, उसी को कहते हैं पी फिफ्टी वैल्यू कहा जाता है। इस पी फिफ्टी का वैल्यू का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। देखिए सी ओ टू का पार्शियल प्रेशर बढ़ जाए, एच प्लस कंसंट्रेशन का अमाउंट बढ़ जाए और टू थ्री बी पी जी का अमाउंट बढ़ जाए, तो क्या करेगा, ये पी फिफ्टी को बढ़ा देगा। पी फिफ्टी बढ़ने का मतलब है कि अब पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का और ज़्यादा चाहिए पचास परसेंट हीमोग्लोबिन को सैचुरेट करने के लिए। यानी पहले अगर दस पार्शियल प्रेशर चाहिए था ऑक्सीजन का पचास परसेंट हीमोग्लोबिन को सैचुरेट करने के लिए, इन सभी फैक्टर्स, इन सभी फैक्टर्स के बढ़ने के कारण क्या होगा, ये वैल्यू घट के चला, ये वैल्यू बढ़ जाएगा। यानी यहाँ पर पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का हो सकता है पचास हो जाए, इसी पचास परसेंट को बढ़ाने के लिए। यानी पी फिफ्टी बढ़ने से क्या होगा, ऑक्सीजन का एफिनिटी हीमोग्लोबिन के लिए कम हो जाता है। आई बात समझ में? इसी बात से आगे बढ़ते हैं, आशा करता हूँ बात को समझ पा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए पीएच का इफेक्ट क्या है। अगर पीएच बढ़ाओगे, देखो आप पीएच बढ़ा रहे हो ना, तो क्या हो रहा है, एसिडिटी कम हो रही है। अगर एसिडिटी कम होगा तो ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन से एफिनिटी बढ़ जाएगी। देख रहा है, बढ़ गया तो क्या होगा, आपका curve to the left shift हो जाएगा। मतलब जब ऑक्सीजन की एफिनिटी हीमोग्लोबिन के बढ़ी तो क्या होगा, अब कम ऑक्सीजन के अमाउंट में क्या होगा, आपका हीमोग्लोबिन सैचुरेट कर जाएगा। पहले ऑक्सीजन ज़्यादा लग रहा था, अब ऑक्सीजन कम लग रहा है हीमोग्लोबिन को सैचुरेट करने के लिए, क्योंकि एफिनिटी बढ़ चुकी है। आशा करता हूं इस बात को आप समझ पा रहे होंगे। यहीं पर देखिए बोर इफेक्ट करता क्या है कि जब, हाँ बोर इफेक्ट क्या है कि अगर पीएच, अगर पीएच आपने कम कर दिया, कैसे कम हुआ, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की पार्शियल प्रेशर बढ़ गई, पीएच कम होगा। देखो पीएच जैसे कम करो तो क्या होगा, आपका curve to the right shift हो रहा है, यानी अब ऑक्सीजन ज्यादा चाहिए उतना ही अमाउंट हीमोग्लोबिन को सैचुरेट करने के लिए। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन का एफिनिटी हीमोग्लोबिन के लिए कम हो गया है जब आपका पीएच का वैल्यू कम हो गया। जब पीएच वैल्यू घटता है तो एफिनिटी घट जाती है। जब एफिनिटी घटेगी ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन के लिए तो इसी इफेक्ट को कहते हैं बोर इफेक्ट। क्या कहते हैं? बोर इफेक्ट। याद रखिएगा, कभी कभी पेपर में आ जाता है कि बोर इफेक्ट क्या है कि पीएच जब ब्लड में कम होगा एसिडिटी बढ़ेगी और ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन के साथ क्या होगा, एफिनिटी कम हो जाएगा। और, और ग्राफ कहाँ शिफ्ट होगा, पार्शियल ये Oxygen-Haemoglobin dissociation curve का graph to the right shift हो जाएगा, जो एफिनिटी कम होने का पैरामीटर दिखा देता है। ठीक है, आशा करता हूँ बात को समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब टेम्परेचर की बात करते हैं, टेम्परेचर कैसे असर करता है Haemoglobin Oxygen dissociation curve को। जब Haemoglobin क्या है, प्रोटीन है ना बेटा, ये क्या है, प्रोटीन है। तो भाई जब प्रोटीन है और जब टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो क्या हुआ, धीरे धीरे प्रोटीन डीनेचर होना शुरू करेगा, अपने स्ट्रक्चर को प्रोटीन लॉस करना शुरू करेगा। आ रही बात समझ में? और जब प्रोटीन लॉस करेगा तो क्या होगा, ऑक्सीजन का बाइंडिंग प्रोटीन से अब कम होगा, तो क्या करेगा, आपका curve to the right shift हो जाएगा, जो दिखाता है कि ऑक्सीजन की एफिनिटी प्रोटीन के लिए कम हो गया, मतलब अब और ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए उतना ही अमाउंट Haemoglobin को सैचुरेट करने के लिए। आई बात समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब पढ़ते हैं टू थ्री बी पी जी जो पहले लिया था, क्या है two three B P G? Two three bis phosphoglycerate, ये आपके ग्लाइकोलिसिस का एक बाई प्रोडक्ट है। कहता क्या है, टू थ्री बी पी जी कहाँ पाया जाता है ब्लड में? आरबीसी में पाया जाता है, रेड ब्लड सेल में पाया जाता है। अगर वहाँ टू थ्री बी पी जी का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है तो ये Haemoglobin के बीटा चेन को बाइंड करके आर को टी में कन्वर्ट कर, यानी टी स्टेट को काफी ज्यादा स्टेबलाइज कर देगा। और जैसे ही टी स्टेबलाइज हुआ मतलब क्या हुआ, Haemoglobin का ऑक्सीजन के साथ बाइंडिंग कम कर देगा, एफिनिटी घटा देगा। अब Haemoglobin ऑक्सीजन से ज्यादा बाइंड नहीं होगा। अगर बाइंड कराना है तो ऑक्सीजन के पार्शियल प्रेशर को आप बढ़ा दीजिए, तभी बाइंड कर पाएगा। आई बात समझ में? अगर लेवल कम होता है तो एफिनिटी ऑक्सीजन के लिए Haemoglobin का बढ़ जाता है। आई बात समझ में? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और इस सवाल को टेक ऑफ करते हैं। ठीक, चलिए कहता क्या है कि ड्यूरिंग फिजिकल एक्सरसाइज, जब आप मसल्स का रनिंग कर रहे हो, ताकत लगा रहे हो, खूब मसल्स रनिंग करते हो, क्या होता है, ऑक्सीजन का सप्लाई एक्टिव मसल में बढ़ जाता है, क्योंकि आप ज़्यादा ऑक्सीजन कंज्यूम कर रहे हो, ऑक्सीजन कम होते जा रहा है तो सप्लाई बढ़ेगा और सप्लाई करते रहिए। इस बात को चार स्टेटमेंट से समझाया गया है कि कैसे ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ रही है, उसको चार स्टेटमेंट समझाते हैं। अब पूछा है कौन सही नहीं है, सही नहीं है, ध्यान देते हैं। पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन डिक्लाइन कर रहा है, सही तो है डिक्लाइन कर रहा है, तभी तो सप्लाई बढ़ रहा है, सी ओ टू बढ़ रहा है पार्शियल प्रेशर, क्यों? क्योंकि मसल्स में लैक्टिक एसिड बढ़ेगा, लैक्टिक एसिड बढ़ रहा है तो कार्बन डाइऑक्साइड उससे निकल रहा है, काम हो रही है, तो क्या होगा, स्टेटमेंट ए आपका सही है, लेकिन पूछा है जो सही नहीं है ये काट दो और ये काट दो। टेम्परेचर बढ़ेगा, जब आप मसल्स रनिंग करते हो तो क्या होता है, आप हीटिंग होती है बॉडी में, स्वेटिंग करता है, टेम्परेचर बढ़ गया। पीएच कम हुआ क्योंकि, क्योंकि सी ओ टू ज़्यादा बन रहा है वहाँ पर, ठीक है, एच प्लस कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता जा रहा है तो पीएच तो कम होना ही है, तो बी भी सही हो गया, ये भी सही हो गया, तो भैया ऑटोमेटिकली आपका सी डी ऑप्शन निकल गया जो गलत है, जो क्या है, गलत है, ठीक है, इसको आगे पढ़ने के सम-, की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन फोर is correct, जो यहाँ पर मैंने ऑप्शन फोर इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट पूछा ही था, यही आपका आंसर सही हो गया, ठीक है। चलिए डी ऑप्शन देख ही लेते हैं। कहता है कि मेटाबोलाइट जो एक्टिव मसल्स में बन रहा है ये Haemoglobin का ऑक्सीजन से एफिनिटी बढ़ा देगा। आप बताओ अगर Haemoglobin का ऑक्सीजन से एफिनिटी बढ़ जाएगा तो क्या Haemoglobin ऑक्सीजन देगा मसल्स को? नहीं देगा। तो यहाँ एफिनिटी कम कराना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा Oxygen Haemoglobin से टूट करके मसल्स में चला जाए और मसल्स को ज़्यादा ऑक्सीजन मिले। तो इस स्टेटमेंट इसी गलत हो गया। Two three B P G RBC में घटेगा तभी तो Haemoglobin से ऑक्सीजन ज़्यादा बाइंड होगा, आ जाएगा मसल्स में जाएगा, और मसल्स में जाकर के वहाँ जाते हैं क्या हुआ, वहाँ पर जाते ही पी फिफ्टी राइज कर जाएगा, एफिनिटी कम हो जाएगा, तो ऑक्सीजन पूरा Haemoglobin से डिलीवर कर देगा, कहाँ, मसल्स में डिलीवर कर देगा। ठीक है, तो ये भी ऑप्शन आपका क्या है, ये हाँ ये भी ऑप्शन आपका गलत है। ये हाँ two three B P G RBC में कम हुआ लेकिन पी फिफ्टी राइज नहीं करना चाहिए, P fifty three B RBC में राइज नहीं करना चाहिए, इसलिए ऑप्शन सी गलत है। ठीक है, वहाँ घटना चाहिए था, राइज नहीं करना चाहिए, गलत है, इसे सी और डी ऑप्शन गलत हो गया। आगे बढ़ते हैं। ठीक, अब देखिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन उसी के आधारित है, पी फिफ्टी पे क्वेश्चन मैंने लिया है। कहता है कि Haemoglobin का पी फिफ्टी वैल्यू ऑक्सीजन के लिए बढ़ गया ड्यूरिंग एक्सरसाइज, ड्यूरिंग एक्सरसाइज बढ़ रहा है, ड्यूरिंग एक्सरसाइज पी फिफ्टी बढ़ जा रहा है ऑक्सीजन के लिए। क्यों? क्योंकि हम एक्सरसाइज कर रहे हैं, हमें ऑक्सीजन ज़्यादा चाहिए, इसलिए Haemoglobin से ऑक्सीजन बाइंड नहीं होनी चाहिए, इसलिए पी फिफ्टी बढ़ा है। इस बात को कैसे समझाओगे यहाँ पर, इस बात को यहाँ पर कैसे समझाओगे, इसी बात को बोला गया है। अब देखो कहता क्या है कि सी ओ टू प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है मसल्स में, ठीक है, तो वह पी फिफ्टी को अफेक्ट करेगा, ये बात सही है, तो ये काट दो, ये भी काट दो जब सही है, क्योंकि यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है, ये भी बात सही है। ठीक है, अब कहता है कि Haemoglobin का एफिनिटी ऑक्सीजन के लिए बढ़ेगा जब two three B P G level बढ़ रहा है। अभी ने समझाया था आपको, अभी ना आपको समझाया था कि जब टू थ्री बीपीजी का लेवल बढ़ेगा तो ऑक्सीजन की एफिनिटी कम हो जाती है, तो गलत स्टेटमेंट हो गया, तो बी क्या है आपका गलत स्टेटमेंट हो गया। ठीक है, अब देखिए जब बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है तो ऑक्सी Haemoglobin curve कहाँ है, टू the left shift हो रहा है, टू the left shift हो रहा है। ऐसा होता है क्या? अभी ना बताया, जब टेम्परेचर बढ़ाओगे तो क्या होगा, Haemoglobin का प्रोटीन मॉलिक्यूल टूटना शुरू कर जाएगा, Haemoglobin से ऑक्सीजन कम बाइंड होगा, तो graph to the right shift होना चाहिए था, लेफ्ट होगा ही नहीं, तो सी स्टेटमेंट गलत हो गया, तो सी यहाँ गलत हो गया, तो क्या होगा, ऑप्शन सेकंड is correct हो गया, सेकंड ही करेक्ट, यही स्टेटमेंट गलत है जो करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, अब पीएच जब कम होगा तो एफिनिटी ऑक्सीजन Haemoglobin के ऑक्सीजन से कम होगा, सही बात कह रहा है। ठीक है, तो आई बात समझ में क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करते हैं, क्लियर हो गया हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए लास्ट है क्लोराइड या हैमबर्गर इफेक्ट क्या कहते हैं, इस बात को समझिए अच्छे तरीके से। जब आपका आर्टेरियल ब्लड आपके लंग्स से ऑक्सीजन लेकर के जब आपके टिश्यू में जाता है तो क्या है, टिश्यू के पास ऑक्सीजन ज़्यादा होता है, ठीक है, सॉरी आरबीसी में ऑक्सीजन ज़्यादा होता है क्योंकि आरबीसी में हीमोग्लोबिन है, ऑक्सीजन 97% Haemoglobin से बाइंड कर जाता है। तो क्या होगा कि आरबीसी से ऑक्सीजन निकलेगा, टिश्यू में जाएगा, टिश्यू से कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा और कहाँ जाएगा, प्लाज्मा सेल में जाएगा, और प्लाज्मा से कहाँ जाएगा, आरबीसी में जाएगा। ठीक, जब आरबीसी में जाएगा, यहाँ आरबीसी में ब्लड, ये ब्लड में ये वाटर है, वाटर कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्शन करेगा, कार्बोनिक एसिड बनाएगा, carbonic acid H C O three minus one में कन्वर्ट हो जाएगा और धीरे धीरे इस H C O three minus का कंसंट्रेशन बढ़ता जाएगा क्योंकि आरबीसी टिश्यू से सी ओ टू बाहर निकाल रहा है, ये बढ़ता जाएगा, आरबीसी में H C O three minus का कंसंट्रेशन बढ़ता जाएगा। ठीक है, यहाँ पर, यहाँ पर इस ब्लड को कहते हैं वेनस ब्लड, क्या कहते हैं, वेनस ब्लड कहते हैं। वेनस ब्लड में, वेनस ब्लड जो टिश्यू से वापस आ रहा है सी ओ टू को लेकर के, उस वेनस ब्लड में आरबीसी में एच सी ओ थ्री का कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा, यानी ये नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेशन बढ़ता जा रहा है। तो क्या होगा, इस नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या करेगा, यहाँ से एच सी ओ थ्री माइनस बाहर निकलेगा और क्लोराइड माइनस आयन, आयन आरबीसी में चला जाएगा, ताकि इसके न्यूट्रलिटी को ये क्या करे, मेंटेन कर सके, क्योंकि एच सी ओ थ्री माइनस का कंसंट्रेशन आरबीसी में ज्यादा बन गया, प्लाज्मा में कम है, तो down the concentration H C O three minus RBC से निकल के वेनस ब्लड के प्लाज्मा में चला जाएगा। और उसके रिटर्न में क्या होगा, क्योंकि न्यूट्रलिटी मेंटेन करना है, ठीक है, तो क्या होगा, क्लोराइड प्लाज्मा से निकल करके आपके आरबीसी में चला जाएगा और वहां क्लोराइड का कंसंट्रेशन आरबीसी में बढ़ जाएगा जो वेनस ब्लड में। आई बात समझ में? ठीक है, इसी से संबंधित इसी इफेक्ट को कहते हैं हैमबर्गर इफेक्ट या क्लोराइड इफेक्ट। ये जो क्लोराइड आरबीसी में जाता है इसके पीछे एक अनायन एक्सचेंजर है, नाम याद रखिएगा, इसको बैंड थ्री प्रोटीन कहते हैं। ये अनायन एक्सचेंजर प्रोटीन है, बैंड थ्री प्रोटीन है। ठीक है, इसी से संबंधित एक सवाल पूछा था सीएसआई ने, चलो उसे सॉल्व करते हैं। ये सवाल है, कहता क्या है कि आरबीसी जो वेनस ब्लड है, वेनस ब्लड यानी जो टिश्यू से ब्लड सीओ टू को लेकर के आपके हार्ट की तरफ जा रहा है, यानी वह डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, उसके वेनस ब्लड में आरबीसी में क्लोराइड कंटेंट ज्यादा है with respect to arterial blood. Arterial blood इसमें ऑक्सीजन ज्यादा है, सीओ टू कम है, ये बात सत्य है। इस सत्यता को समझाने के लिए ये चार स्टेटमेंट लोगों ने प्रपोज किया। अब बताना है आपको इसमें चार में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, गलत है, गलत है। चलिए देखते हैं। कहता क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर वेनस वेनस प्लाज्मा में बढ़ जाता है। सही बात है, बढ़ेगा भाई, क्योंकि टिश्यू से CO2 निकल करके वेनस ब्लड के प्लाज्मा में गया, इसी प्लाज्मा से निकल के CO2 कहाँ जा रहा है, आरबीसी में जा रहा है, तो बढ़ गया। It leads to increase diffusion of CO2, CO2 into RBC and formation of SO3। सही बात है, टिश्यू से निकला प्लाज्मा में गया, वेनस ब्लड के प्लाज्मा में, अब प्लाज्मा से कहाँ जा रहा है, आरबीसी में जा रहा है। सही बात है, स्टेटमेंट एक करेक्ट है, तो ये काट दो यहाँ से, इसको भी काट दो। एलिमिनेट करना सीखो, क्वेश्चन बनेगा। अब कहता क्या है कि HCO3 minus का कंटेंट वेनस ब्लड के आरबीसी में ज्यादा है प्लाज्मा से, ठीक है, ये सत्य बात है, अभी बताया था, तो सत्य बात है, अभी बताया था कि वेनस ब्लड में प्लाज्मा में CO2 आया और अचानक से CO2 क्या हुआ, प्लाज्मा से क्या हुआ, प्लाज्मा से CO2 diffuse करके आरबीसी में चला गया। तो सही तो भाई, जब आरबीसी में चला गया तो यहाँ जाते ही क्या हुआ, आरबीसी में क्या हुआ, HCO3 minus का कंसंट्रेशन आरबीसी में बढ़ जाएगा, सही बात है। और जब बढ़ेगा तभी ना इसके एवज में क्लोराइड आयंस बाहर निकलेगा आरबीसी से अनायन एक्सचेंजर के थ्रू, ताकि हम न्यूट्रलिटी मेंटेन कर सके। तो बी भी गलत, बी भी क्या है, सही है, तो एक दो तीन से सही हो गया, चौथा ही ना इसमें सी और डी गलत हो जाएगा। देख लो, कहता क्या है कि एक्सेस HCO3 minus RBC को छोड़ा along with sodium plus to plasma by sodium bicarbonate symporter, गलत है। यहाँ कौन सा आता है, यहाँ आता है anion exchanger, anion exchanger band three protein है जो हेल्प करता है, इसे सी गलत हो गया, उसी के साथ डी भी गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ कहता है आरबीसी वापस जा रहा है सोडियम और क्लोराइड के साथ में, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। सी डी ऑप्शंस गलत हो गया। आया बात समझ में, क्वेश्चन को कैसे मैंने अप्रोच किया है, अप्रोच सीखो, अपने आप अप्रोच सीखो और एलिमिनेशन सीखो, अपने आप क्वेश्चन बना लोगे आरबीसी ये इसका CSIR का, ठीक है। आई बात समझ में, चलो आगे बढ़ते हैं। ये लास्ट सवाल है, एक बार CSIR ने पूछ दिया था कि कार्बन डाइऑक्साइड कंटेंट और पार्शियल प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड, यहाँ पर CO2 dissociation curve पूछ दिया, किसका, ऑक्सीजनेटेड का और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का। देखो CO2 Y axis पर है कंटेंट और इसका पार्शियल प्रेशर एक्स एक्सिस पर है, यहाँ curve दिया है, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड का curve है, ऊपर वाला डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का curve है, ठीक है। इस, इसी को कहते हैं हाल्डेनी इफेक्ट कहते हैं। हाल्डेनी इफेक्ट कहता क्या है कि डीऑक्सीजनेटेड Haemoglobin का कैरिंग कैपेसिटी CO2 के लिए बढ़ जाता है, ये हाल्डेनी इफेक्ट है, इसी पर सवाल पूछा गया है। अब देखो इसी curve से चार स्टेटमेंट लोगों ने निकाला, अब इस curve को एनालाइज करना है और चार स्टेटमेंट बनाना है। देखो पहला स्टेटमेंट कहता क्या है, the deoxygenated haemoglobin has greater affinity for CO2 than oxygenated haemoglobin. अब पूछा क्या, करेक्ट पूछा। देखो डीऑक्सीजनेटेड curve ऊपर है, टू द लेफ्ट की तरफ थोड़ा सा ऊपर है, तो क्या होगा, इसका CO2 से कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, एफिनिटी बढ़ जाएगी, वही बात सही कर रहा है। ऑक्सीजनेटेड नीचे है, इसकी एफिनिटी CO2 से कम होगी, क्योंकि curve टू द, क्योंकि curve डीऑक्सीजनेटेड के नीचे है, यानी टू द राइट जा रहा है तो कम होगा। ए आपका सही है, ए यहाँ है, ये सही हो सकता है और ये सही हो सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब कहता है कि deoxygenated haemoglobin does not bind with free H plus. जब डीऑक्सीजनेटेड Haemoglobin का CO2 से एफिनिटी ज़्यादा है तो ये तो H plus से फ्रीली बाइंड करेगा ही करेगा, ठीक है। तो बी ऑप्शन क्या है, गलत हो गया, ये काट दो इसको, तो ये भी काट दो, बी ऑप्शन गलत हो गया। अब देखो सी में Haemoglobin ऑक्सीजन से सैचुरेट कर रहा है, इसका कोई इफेक्ट नहीं होता है CO2 dissociation curve, गलत बात है, अफेक्ट होता है Haemoglobin. जब अगर Haemoglobin ऑक्सीजन से ज़्यादा बाइंड कर रहा है तो CO2 की एफिनिटी अपने आप कम हो जाएगा, ठीक है, ये अफेक्ट करता है, तो सी भी गलत है, तो यहाँ भी गलत हो गया। अब अपने आप फोर्थ हो गया, बस चौथा ऑप्शन आपको बताते हैं। ऑक्सीजन CO2 का बाइंडिंग डिफरेंट साइड पर जान लो, Oxygen-Haemoglobin के साथ उसके हीम ग्रुप में आयरन के साथ बाइंड करता है, ठीक है। और आपका CO2 Haemoglobin के ग्लोब, सॉरी, Haemoglobin के ग्लोबिन चेन के साथ उसके अमाइनो एसिड के NH2 ग्रुप के साथ बाइंड करता है। और एक CO भी होता है जो ऑक्सीजन जहां बाइंड कर रहा है वहीं CO बाइंड करता है, यानी CO भी Haemoglobin के हीम ग्रुप के साथ बाइंड करता है। ये बात आया समझ में आपको? इसी के साथ क्या हुआ, ए और डी आपका ऑप्शंस सही हो गया, यही ऑप्शंस आपका सही है। आशा करता हूँ आप सभी बच्चे इस बात को समझ पा रहे हैं और फॉलो कर पा रहे हैं, ठीक है। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आशा करता हूँ सभी बच्चे एंजॉय किए होंगे, लेक्चर को समझे होंगे और क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट किए होंगे। कोई भी आपको दिक्कत हुआ प्लीज़ कमेंट सेक्शन में नीचे लिखिएगा, आपको उत्तर मिल जाएगा। इसी के साथ आगे और भी मैं इसी तरह टॉपिक लेके आता रहूँगा CSIR के प्रीवियस क्वेश्चंस पर, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेके मैं आता रहूँगा। इसी के साथ अलविदा, बहुत बहुत धन्यवाद मेरे लेक्चर्स को देखने के। अलविदा, बाय।